Welcome friends in healths rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे पपीते के बारे में, मतलब papaya के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं पपीते में क्या होता है। तो पपीते के अंदर विटामिन्स जैसे कि vitamin C, vitamin B nine, vitamin A, K, vitamin E, उसके अलावा मिनरल्स में मैग्नीशियम है, कॉपर है, पोटेशियम भरपूर मात्रा में इसमें होते हैं। उसके अलावा इसमें साथ साथ में फाइबर है, कार्बोहाइड्रेट, कैलोरीज, फैट और प्रोटीन भी होता है। यदि हम बात करें पपीता किन बीमारियों में खाएं और पपीता खाने के क्या फ़ायदे होते हैं, तो सबसे पहला है कि यदि आपके त्वचा पे या होंठों पे झुर्रियाँ वगैरह हैं तो पपीता इसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसके अंदर जो होता है विटामिन जो होते हैं जो झुर्रियों को दूर करते हैं, स्किन की परेशानियों को दूर करते हैं। उसके अलावा स्किन के साथ साथ इसमें भी बालों के लिए भी काफ़ी लाभदायक होता है। साथ साथ में हमारी जो आंखें होती हैं, क्योंकि इसके अंदर विटामिन ए काफ़ी मात्रा में होता है, तो आंखें के लिए भी काफ़ी लाभदायक होता है। उसके अलावा शरीर का जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ होता है उसको ये कम करता है, क्योंकि इसमें फैट की मात्रा बहुत कम होती है और विटामिन्स वगैरह होते हैं जो इसमें मदद करते हैं। उसके अलावा शारीरिक रूप से जो स्किन में प्रॉब्लम्स होती हैं, एक्जिमा, दांत, खाज, खुजली, उनसे भी बचाता है। साथ साथ में जो शरीर में सूजन वगैरह होती है, हाथों पैरों में सूजन होती है, उसको भी ये कम करता है। उसके अलावा हमारे शरीर की इम्यूनिटी मतलब रोगों से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है, जिससे क्या होता है कि हमें सांस संबंधी बीमारी, अस्थमा या दूसरी इन्फेक्शंस नहीं होते हैं। साथ साथ में हमारी हड्डियों के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, हड्डियों को मजबूत करता है। उसके अलावा हमारे जो हाजमा है उसको दुरुस्त करता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। साथ साथ में महिलाओं में जो पीरियड के जो में दर्द होता है या पीरियड समय पे नहीं आता है तो उसमें भी काफ़ी लाभदायक होता है। उसके अलावा डायबिटीज़ के पेशेंट में, हार्ट के पेशेंट में भी काफ़ी लाभदायक होता है और साथ में कैंसर से भी जैसी बड़ी बीमारी से भी बचाता है। अब यदि हम बात करें एक दिन में कितने पपीता खा सकते हैं, तो एक दिन में आप जो मिडिल साइज़ का जो पपीता होता है वो आप खा सकते हैं, मतलब 300 से 400 ग्राम का जो पपीता है वो एक दिन में आप खा सकते हैं। यदि हम बात करें ज़्यादा पपीता खाने से क्या होता है या पपीता कब नहीं खाना चाहिए, महिलाओं को जो गर्भवती होती है उनको पपीता ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, पपीता अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे केसेस में देखा गया है पपीता ज़्यादा खाने की वजह से भ्रूण पर असर पड़ता है, जो पेट में बच्चा होता है, और इसमें गर्भपात होने की संभावना भी होती है। साथ साथ में ये रिप्रोडक्टिव हेल्थ को इम्पैक्ट करता है, यदि ज़्यादा मात्रा में खाते हैं तो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के लेवल को कम करता है। उसके अलावा पुरुषों में जो टेस्टोस्टेरोन या स्पर्म काउंट को भी कम करता है, पुरुषों को मतलब स्पर्म काउंट को लेवल को कम करता है।
यदि हम बात करें पपीता कब खाएं, पपीता खाने का जो बेस्ट समय होता है, आप सुबह नाश्ते के साथ खा सकते हैं, नाश्ते के बाद खा सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका हाजमा दुरुस्त होगा। उसके अलावा यदि हम बात करें पपीता कैसे खाएं, तो ज़्यादातर लोग जानते हैं कि पपीते को आप काट कर सलाद के रूप में खा सकते हैं, इसमें मसाला छिड़क के। आ, उसके अलावा पपीते का जूस वगैरह भी आप ले सकते हैं। यदि हम बात करें पपीता खाने के बाद क्या नहीं खाना चाहिए, तो पपीता खाने के बाद आपको नींबू वगैरह नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होगा, अनीमिया जैसी बीमारी हो सकती है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। With this, thank you very much for watching healths rainbow.